पिछले वीडियो में हमने सारे नंबर्स के डिविजिलूटी रूल देख ली हैं मैंने कहा है कि 11 का रूल हम सेपरेटली बताएंगे तो यहाँ पर मैं 11 का रूल में डिराइव कर रहा हूं और उसके बाद हम रूल लिखेंगे तो मैं कोई भी एक नंबर ले लेता हूं से 4 डिजिट का नंबर है में लिए 4 डिजिट का नंबर और वो डिजिट है इसे A, B, C, D एक 4 डिजिट का नंबर है तो आपको जैसे हमने class 3-4 न पढ़ा होगा A क्या है? 1000s place पर है B 100s place पर C 10s place पर, D units place पर तो इसको किस तरह से लिख सकते हैं? इसको में लिखेंगे A into 1000 plus B into 100 plus C into 10 plus D मैं एक नमबर कोई साभी नमबर लिख लो से 3, 2, 7, 9 इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? 3 into 1000 plus 2 into 100 plus 7 into 10 plus 9 तो मैंने यहाँ पर ABCD रेजिया अब आप ध्यान से देखिए अगर आप 1000 को 11 से डिवाइड करते हैं तो remainder क्या आती है? remainder आएगी 1000 को 11 से डिवाइड करने पर आएगी remainder 10 याने कि अगर एक और 1 और जोड़ दूँगा 1000 में तो वो 11 से डिवाइड हो जाएगी तो उसको मैं किस तरह से लिख सकता हूँ? A into 1001 minus 1 right plus B into 99 plus 1 plus C into 11 minus 1 plus D मैंने इसी नमबर को तोड़के यहाँ पर लिखा है अब मैं इसको further तोड़ाओ तो A into 1001 minus A plus B into 99 plus B plus C into 11 minus C plus D calculation mistake avoid कीजिए right तो अब आप धिहाँ से देखिए 1001 ग्यारह से डिविसिबल है यानि कि ये पार्ट ग्यारह से डिविसिबल हो जाती है क्योंकि अगर है कोई भी नंबर 11 से डिविसिबल है तो चाहे multiplication में कुछ भी हो जाए वो नंबर 11 से डिविसिबल हो नी ही हो नी है यानि कि ये पार्ट ग्यारह से डिविसिबल है तो हम ये कह सकते है बचा है प्लस B प्लस C प्लस D इसको मैं और सिंपल करके लिखो तो वह लिखोंगा B plus D minus A plus C तो अगर ये remaining part अगर 11 से divisible होता है तो number 11 से divisible है तो rule यहाँ पर ये बना कि अगर 4 डिजिट का number है अब उसको further 3 डिजिट 2 डिजिट का ही बनाऊंगा अगर 4 डिजिट का number है तो ABC की 4 डिजिट का number है और B और D दूसरे और 4 यानि की even place वाले डिजिट है और A और C odd place वाले डिजिट का number है odd place digits है पहला और तीसरे स्थान पे A है दूसरा और 4 स्थान पे B और D है तो मैं यह कह सकता हूँ कि sum of the digits at the even place minus sum of the digits at the odd place अगर यह 0 होती है या 11 की multiple होती है तो number 11 से divisible है तो मैं यह कहूँगा जैसे कि इस case में 3279 हम कहेंगे 2 plus 9 11 3 plus 7 10 तो 11 minus 10 क्या होता है 11 minus 10 होता है 1 यानि कि यह 11 से divisible नहीं है अगर यहाँ पे मैं लिखता 3278 तो हम कहते 2 plus 8 10 3 plus 7 10 तो यह number 11 से divisible है अब में इस अब हमें अगर रूल पता लग गया है तो इसको मैं कुछ एक्जाम्पल से संग्या हूँ राइट जैसे में जैसी कि मैंने आप से कहा 3279 तो ही कहेंगे 2 plus 9 11 3 plus 7 10 11 11-10 1 यानिकी 11 से divisible नहीं है अगर मैं आपसे यह कहता है कि 279 है क्या यह रूल सिर्फ चार डिजिट के लिए है चार डिजिट से कम के लिए नहीं हो सकती बहुत उसका भी बहुत आसान तरीका है पीछे में 0 एड कर लीचे या आप यह भी कह सकते है कि राइट साइड से डिजिट का सम राइट साइड से डिजिट का सम क्या होता है और इसका क्या होगा 9 plus 2 और इसका क्या होगा 7 plus 0 तो 0 का अभी नोर कीजिए यह निए कि 9 plus 211 11-7 इसामच 4 हम कहेंगे कि सट 279 जो है वो 11 से डिविजिबल नहीं है और 11 से डिवाइड करेंगे तो रिमेंडर आती है चार तो यहां से दो बाते निकल के आती है कि पूरी रूल में हमें 11 का रूल भी पता निकल लाता है और यह भी पता लगता है कि कि डिविजिबल नहीं होगी तो रिमेंडर क्या आएगी राइट मैं एक और एक्जामपल यहां पर लेता हूँ से 23745 क्या यह 11 से दिविजिबल है मैंने एक रैंडम लिया है तो उनको राइट साइड साइड से लेते हैं राइट साइड से डिजिट्स लिए और उनको डव करेंगे तो राइट साइड से डिजिट्स क्या होगा 4 plus 3, 7, तो यहां पर all time digits एक और आएगी, 0, so 14 minus 7 क्या होगा, क्या होगा, 7, यानि कि यह number 11 से divisible नहीं है, और 11 से divide करने पर remainder आएगी, 7, so दोनों बाती यहां से clear होती है, a number is divisible by 11, if the sum of the digits at the even place minus the sum of the digits at the odd place is 0, or a multiple of 11, right, if that is not the case, then whatever comes, that is the remainder, वो number remainder, बचा हुआ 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 होगा, वो होगा remainder, झाल झाल